नमस्कार दर्शकों, YouTube के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं कुम्भ राशि के जातकों के लिए october 2020 का राशिफल लेके आई हूँ। मेरा ये राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। अगर आपकी चंद्र राशि कुंभ है तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। जैसे देखिए, आपके सामने एक कुम्भ राशि की कुंडली है कि जहाँ चंद्रमा लिखा है वहाँ पर 11 नंबर का अंक लिखा हुआ है। इसी प्रकार अगर आपकी जन्म कुंडली में भी जहाँ चंद्रमा लिखा है, अगर वहाँ 11 नंबर का अंक लिखा हुआ है तो आपकी जो राशि बनती है वो कुम्भ राशि बनती है और आप ये वीडियो देख सकते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि अक्टूबर के माह में कुम्भ राशि के जातकों के लिए ग्रह गोचर क्या है। देवगुरु बृहस्पति आपके एकादश भाव में विराजमान है धनु राशि में। शनि महाराज मकर राशि में विद्यमान है द्वादश में। माह का जब आरंभ होगा तो दशमेश मंगल अपनी मेष राशि में होंगे आपके तीसरे भाव में और आठ नौ अक्टूबर के बाद मंगल जो है वो मीन राशि में चले जाएंगे, वक्री अवस्था में आपके धन भाव में आ जाएंगे। उच्च के वृषभ के राहु आपके चौथे भाव में विद्यमान है और माह का जब आरंभ होगा तो सप्तम भाव में आपके भाग्य शुक्र जो हैं वो सिंह राशि में होंगे और तेईस अक्टूबर के बाद शुक्र जो हैं वो कन्या राशि में चले जाएंगे आपके अष्टम में। माह के आरंभ में सूर्य कन्या राशि में होंगे और सत्रह अक्टूबर के बाद सूर्य तुला राशि में प्रवेश करेंगे, जहां उनकी वक्री बुध के संग युति हो जाएगी और ये युति बनी रहेगी माह के अंत तक। दशम भाव में केतु विराजमान है वृश्चिक राशि में। तो ये ग्रह गोचर है कुम्भ राशि के जातकों के लिए। कुम्भ राशि के जातकों की अगर हम बात करें कि उनके लिए सितंबर के महीने का क्या प्रभाव हुआ, तो सितंबर के महीने का सबसे बड़ा प्रभाव ये हुआ कि सितंबर के महीने में एक तो तेईस सितंबर को राहु और केतु उनके दशम और चतुर्थ भाव में आ गए। दशम और चतुर्थ भाव में राहु केतु आने का संबंध यह है कि कुम्भ राशि के वो जातक जो कि विदेश जाना चाहते थे उनके लिए विदेश जाने का ऑप्शन खुल गया। क्योंकि ध्यान देने की बात यह है कि 24 जनवरी 2020 से आपके लग्नेश ऑलरेडी द्वादश चल रहे हैं, लग्नेश द्वादश चल रहे हैं और 23 सितंबर से राहु केतु भी आपके दशम भाव में आ गए। तो कुम्भ राशि के वो जातक जो कि विदेश के जाने के बारे में सोच रहे थे उनके लिए विदेश जाने का सीधा ऑप्शन खुल गया। साथ ही शनि व गुरु के मार्गी होने का प्रभाव ये पड़ा कि गुरु के मार्गी होने से गुरु की शुभता बढ़ गई। कुम्भ राशि वो भाग्यशाली राशि है जिसकी कुंडली के एकादश भाव में देवगुरु बृहस्पति भ्रमण कर रहे हैं और एकादश भाव में देवगुरु का भ्रमण काफी शुभ माना जाता है। आपके घर में शुभ व मांगलिक कार्य होते हैं, इच्छाओं की पूर्ति होती है, विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं, आपको नौकरी वगैरह की तलाश थी वो पूरी हो सकती है, आप जॉब चेंज कर सकते हैं, इस तरह के शुभता के फल मिलते हैं। और साथ ही लग्नेश भी जो मार्गी हुए तो लग्नेश के मार्गी होने से अगर आपको हेल्थ की कोई प्रॉब्लम चल रही थी तो वो आपकी स्वास्थ्य की प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी और आपका स्वास्थ्य अच्छा हो जाएगा, क्योंकि लग्नेश आपके मार्गी हो गए। क्योंकि जब ग्रह बकरी होता है तो कोई पुरानी बीमारी लौट के परेशान करती है। तो सितंबर माह का तो ये प्रभाव ये बना कुम्भ राशि के जातकों के लिए। अब अक्टूबर के महीने की हम बात करें तो मेरा ये मानना है कि अक्टूबर का महीना कुम्भ राशि के जातकों के लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि कुम्भ राशि जो है एक वायु तत्व राशि है और वायु तत्व राशि में कुम्भ राशि के जातक अपना दिमाग का बेहतरीन इस्तेमाल करना जानते हैं, इसलिए ये जातक प्लानिंग बहुत अच्छी करते हैं। ज़्यादातर कुम्भ राशि के जातक बुद्धिजीवी वर्ग में आते हैं और दिमाग से जुड़ा ही काम करना पसंद करते हैं। तो इस समय जरूरी है कि अपनी प्लानिंग की जो क्वालिटी है उसका फ़ायदा उठाएं, क्योंकि ये समय ऐसा है कि अभी आपके पास समय है 20 नवंबर 2020 तक। रीजन क्या है कि 20 नवंबर 2020 के बाद आपके देवगुरु बृहस्पति द्वादश में चले जाएंगे। 20 नवंबर 2020 से 6 अप्रैल 2021 तक देवगुरु बृहस्पति और शनि महाराज दोनों आपके द्वादश में रहेंगे। वो समय आपको थोड़ी सी सावधानी रखनी पड़ेगी। उस समय आप जो है अपनी जॉब में हो या व्यापार में हो, किसी तरह का कोई रिस्क नहीं ले सकते। आपको जो अपना काम है उसी को रूटीन में चालू रखना पड़ेगा। उसके बाद 6 अप्रैल 2021 के बाद जब देवगुरु बृहस्पति कुम्भ राशि में आ जाएंगे तो आपके लिए फिर पॉजिटिविटी बन जाएगी। अब देखने की बात यह है कि इस समय आपके पास समय आ गया 19 नवंबर 2020 तक। जैसे अगर आपके मन में मानस है कि हम जो वर्तमान जॉब है उससे सेटिस्फाइड नहीं है और आपके मन में ये बात आ रही है मुझे तो जॉब बदलनी है, जॉब बदलनी है, तो अभी आपके पास 19 नवंबर तक का समय है। 19 नवंबर तक देवगुरु बृहस्पति आपके एकादश भाव में है, आपका धनेश और लाभेश एकादश भाव में है। और अक्टूबर के माह में क्योंकि आपका मंगल जो है आपका दशमेश वक्री है तो वो पिछली राशि से इफेक्ट दे रहा है और भाग्य भाग्येश शुक्र यहाँ बैठा है, तो दशमेश और भाग्येश का पूर्ण दृष्टि संबंध काम के लिए भी शुभ संकेत आ रहा है। दशम भाव में केतु चल रहा है, एकादश भाव में जो है आप देवगुरु बृहस्पति विद्यमान है, तो आपके पास काम के लिए कोई ना कोई ऑफर आ सकती है। तो आप अगर जॉब बदलना चाहते हैं तो आपके लिए 19 नवंबर 2020 तक का समय है और अक्टूबर के समय का इस्तेमाल करिए जॉब बदलने के लिए। इसी प्रकार अगर आप, आप कुम्भ राशि के जातक हैं, कोई आप नया काम प्लान कर रहे हैं अपने व्यापार को लेकर, कोई बड़ा निवेश करना चाहते थे, तो अब आपके पास समय 19 नवंबर 20 तक है, तब आप कर लीजिए। बाद में 20 नवंबर 20 से 6 अप्रैल 2021 तक थोड़ी सी सावधानी रखिएगा और उसके बाद आप 6 अप्रैल के बाद दोबारा नए सिरे से अपना काम कर सकते हैं। जो व्यापारी पार्टनरशिप में काम करते हैं उनको लिए सावधानी रखने की जरूरत है, क्योंकि सप्तम भाव में सप्तमेश जो पार्टनरशिप का कारक ग्रह है वो पहले अष्टम में रहेगा और बाद में अपनी नीच राशि तुला में चला जाएगा। तो पार्टनरशिप से जुड़े काम में सावधानी रखो, पार्टनर से किसी प्रकार का कोई विवाद वगैरह ना हो जाए, इसलिए पार्टनरशिप में सावधानी रखें। 23 अक्टूबर के बाद जो आपके भाग्य शुक्र हैं वो तो अष्टम में आ रहे हैं और आपके जो अष्टमेश बुध है वो आपके भाग्य भाव में है, यानी अष्टमेश और भाग्येश का राशि परिवर्तन जो हो रहा है वो इस बात का संकेत दे रहा है कि भाग्य में कोई ट्विस्ट आने वाला है, आपकी लाइफ में कोई बड़ा चेंज आने वाला है। वो बड़े वो चेंज इस अधिकार से हो सकता है कि जो लोग विदेश जाना चाहते थे वो विदेश चले जाएं, या कोई किसी अच्छी जॉब की तलाश में थे उनको वो अच्छी जॉब मिल जाए। तो अचानक ही कोई नया ट्रीट आने वाला है। मेरे ख्याल से वो पॉजिटिव होगा। पॉजिटिव इसलिए होगा क्योंकि अभी एकादश भाव में देवगुरु बृहस्पति विराजमान है।
और ये जो भाग्येश और अष्टमेश ने राशि परिवर्तन किया है, दोनों अपनी अपनी राशि में बैठे हैं तो दोनों अपने अपने भावों की रक्षा करेंगे। तो आपकी लाइफ में अचानक ही कोई बड़ा चेंज आने वाला है। तो अक्टूबर का महीना कुम्भ राशि के जातकों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। हर तरीके से अगर उन्हें कोई प्लानिंग करनी है अपने कैरियर को लेकर या अपने व्यापार को लेकर, व्यवसाय को लेकर, तो यह समय उनके लिए महत्वपूर्ण है वर्ष 2020 में अक्टूबर का महीना। अगर हम दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन का कारक शुक्र जो है वो तेईस अक्टूबर के बाद अपनी नीच राशि में आ जाएगा, अष्टम में। एक तो शुक्र का नीच राशि में आना और दूसरा सप्तमेश सूर्य जो है वहां के आरंभ में तो अष्टम में होंगे और सत्रह अक्टूबर के बाद अपनी नीच राशि तुला में चले जाएंगे। तो दाम्पत्य जीवन में किसी प्रकार की कोई विवाद, बेचैनी, गलतफहमी वगैरह की बात आ सकती है, इसलिए दाम्पत्य जीवन में बिल्कुल सावधानी रखें। अगर आपको दाम्पत्य जीवन में ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो आप हर शनिवार को चमेली के तेल का दीपक जलाएं और सुंदरकांड का पाठ करें। निश्चित रूप से बजरंगबली की कृपा से घर में सुख शांति बरकरार रहेगी। कुम्भ राशि के वो जातक जो कि सरकारी नौकरी में है, उनको सरकार से जुड़े कामों में ऑफिस में बिल्कुल सावधानी रखनी है। ऑफिस में उच्च अधिकारी आपसे नाराज ना हो जाए या ऑफिस में कोई ऐसा काम ना मिल जाए जो आप करना नहीं चाहते। अगर ऐसी स्थिति बनती भी है तो उसमें कुछ आप बिल्कुल अडिग मत होइएगा, काम को आराम से करने की कोशिश करिएगा, क्योंकि गोचर अभी सही नहीं है कि सरकार का कारक सूर्य जो है, सरकार का कारक सूर्य इस समय जो अष्टम में है वो इस बात का संकेत दे रहा है कि सरकारी कामों में किसी प्रकार की बाधा आ सकती है। सूर्य आपके पिता का भी कारक है, इसलिए अगर आपके पिता का स्वास्थ्य इन दिनों खराब चल रहा है तो अपने पिता के स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखिए। कुम्भ राशि के वो जातक जो कि बच्चा प्लान करना चाह सक-, चाहते थे, संतान की प्लानिंग चाहते थे, वो इस माह भी प्लानिंग कर सकते हैं, क्योंकि देवगुरु की दृष्टि आपके पंचम भाव पर है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। साथ ही कुम्भ राशि के वो विवाह योग्य जातक जो अपने विवाह के लिए प्रयास कर रहे हैं, उनके लिए विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं। गुरु जो है आपके सप्तम भाव को दृष्टि दे रहे हैं, विवाह के प्रस्ताव आपके पास आ सकते हैं। स्वास्थ्य में सुधार होगा। कुम्भ राशि के जातकों को और हेल्थ के संबंध में कोई प्रॉब्लम चल रही थी मई से लेकर सितंबर तक के समय में, तो वह हेल्थ की प्रॉब्लम दूर होगी, क्योंकि लग्नेश वक्री चल रहे थे। अब लग्नेश के मार्गी होने से स्वास्थ्य में सुधार होगा। वीडियो के आरंभ में मैंने बताया आपकी विदेश यात्रा का समय बन गया है। राहु केतु आ गए हैं आपके दशम और चतुर्थ भाव में और द्वादश भाव में आपके शनि चल रहे हैं। आपके जो मंगल है वो दूसरे भाव में चल रहे हैं और उनका संबंध आपके अष्टम भाव से बन रहा है, इसलिए वाहन को बिल्कुल सावधानी से चलाइएगा। वाहन चलाने में किसी प्रकार की जल्दबाजी मत करिएगा, गति नियंत्रित रखिएगा और आपके वाणी भाव का ध्यान रखिएगा। वाणी भाव में कोई ऐसी आपके मुंह से ऐसी बात निकल सकती है कि सामने वाला नाराज हो जाए और कुटुंब में किसी प्रकार के घर के सदस्यों में, आपस के नज़दीकी रिश्तेदारों में किसी प्रकार की लड़ाई झगड़ा या विवाद हो जाए। मैं स्पष्ट कर दूं, कुम्भ राशि के जातक जो हैं उनके ऊपर शनि की साढ़े साती चल रही है चौबीस जनवरी 2020 से, इसलिए आप कुम्भ राशि के जातक हैं और आप चाहते हैं आपको सभी तरह के शुभ फल मिले तो जरूरी है कि आप शनि महाराज को शांत रखने के लिए कुछ ना कुछ उपाय करें। पहला एक उपाय जरूर गांठ बांध लीजिए कि आपको हर रोज काली गाय को दो रोटी खिलानी है। काली गाय को दो रोटी खिलाइए और हर शनिवार को शनि मंदिर में जाकर छायादान करिए। एक स्टील की कटोरी लीजिए उसमें तेल डालिए, उसमें एक रुपये का सिक्का डालिए, उसमें अपनी छाया देखिए और शनि महाराज को अर्पित कीजिए। तो इस प्रकार से आप छाया दान करेंगे तो आपके शरीर से जो शनि का प्रभाव है वो चला जाएगा। अब हम देखते हैं कि कुम्भ राशि के जातकों के लिए जो अक्टूबर का महीना इतना महत्वपूर्ण होकर आया है तो उसके लिए कौन सी शुभ तिथियां हैं जिसमें उनको अपना कार्य करने का विचार करना चाहिए। वो शुभ तिथियां वो होंगी जब चंद्रमा कुंभ का, मेष का, कर्क का, सिंह का, वृश्चिक का या धनु का होगा तो चंद्रमा पॉजिटिव होगा। अगर इस समय वो कार्य करने का कोई विचार करते हैं तो निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। वह शुभ तिथियां नोट कीजिए, तीन व चार अक्टूबर, पाँच व ग्यारह अक्टूबर, बारह व तेरह अक्टूबर, चौदह व उन्नीस अक्टूबर, बीस व इक्कीस अक्टूबर, बाईस व छब्बीस अक्टूबर, सत्ताईस व इकतीस अक्टूबर। अब मैं आपको शुभ तिथियां बता रही हूँ जब चंद्रमा आपका चौथा, आठवां या बारहवां होगा, यानी चंद्रमा जब वृषभ का, कन्या का या मकर का होगा तो चंद्रमा नेगेटिव होगा। भूल कर भी इन तिथियों पर कोई महत्वपूर्ण काम ना करें। वह शुभ तिथियां नोट कीजिए, छः व सात अक्टूबर, पंद्रह व सोलह अक्टूबर, तेईस व चौबीस अक्टूबर व पच्चीस अक्टूबर। तो दर्शकों, ये था कुम्भ राशि का october 2020 का राशिफल, जिसमें मैंने आपको सबसे पहले हेडिंग दे रखा है कि अगर इस माह आपके मन में बात आ रही है कि हमें तो जॉब बदलनी है तो ये माह जॉब बदलने के लिए बिल्कुल सही है, आप जॉब बदलने का सोच सकते हैं। साथ ही इस माह का जो मैंने आपको राशिफल बताया वो राशिफल इस बात पर निर्भर करेगा कि आपकी कुंडली में दशाएं कैसी चल रही हैं। अगर आपकी कुंडली में लाभेश, धनेश व लाभेश गुरु की या दशमेश मंगल की या सप्तमेश सूर्य की दशा चल रही है तो यही यही राशिफल आपके लिए बहुत पॉजिटिव होगा। लेकिन अगर आपकी कुंडली में अष्टमेश बुध की दशा चल रही है, षष्ठेश चंद्र की दशा चल रही है या किसी ऐसे ग्रह की दशा चल रही है जो छठे, आठवें या बारहवें भाव में बैठा है तो इस राशिफल का थोड़ा सा आपको कम प्रभाव मिलेगा, कम पॉजिटिव होगा आपके लिए, उसमें आपको थोड़ी सी फलों के आने में थोड़ी सी बाधा महसूस होगी। और अगर आपकी दशाएं अनुकूल हुई तो ये फल आपको पूरी तरीके से मिलेंगे, दशाएं अनुकूल नहीं तो फूलों में थोड़ी सी आप कुछ कमी का अनुभव करेंगे। तो निर्भर करता है कि गोचर के आधार साथ ही आपकी कुंडली में दशा कैसी चल रही है। तो दर्शकों, ये था मेरा कुम्भ राशि का october 2020 का राशिफल। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, आपके कमेंट्स का मुझे इंतजार रहता है। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।